Subscribe now and click on the bell icon for more updates. Hello dosto, आज इस video में न्यू ब्लॉग पोस्ट को सोशल मीडिया में ऑटो शेयर कैसे करते हैं इसके बारे में बता रहा हूँ। ब्लॉग और वेबसाइट में न्यू पोस्ट लिखने के बाद उस न्यू पोस्ट में ट्रैफिक लाने के लिए पोस्ट को सोशल मीडिया अकाउंट में शेयर करना बहुत ही ज़रूरी होता है, ताकि जो लोग हमें सोशल मीडिया में फॉलो करते हैं उन तक हमारी न्यू पोस्ट पहुंच सके। सभी न्यू पोस्ट को बार-बार अलग-अलग सोशल मीडिया में शेयर करने से हमारा काफ़ी समय सोशल मीडिया में अपनी न्यू पोस्ट शेयर करने में ही चला जाता है, परंतु यदि हम चाहें तो अपनी पोस्ट को सोशल मीडिया में ऑटो शेयर भी कर सकते हैं। सोशल मीडिया अकाउंट में पोस्ट ऑटो शेयर करने के लिए हम Jetpack plugin का यूज करेंगे। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने जाना था कि Jetpack plugin का सेटअप कैसे करते हैं, तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप Jetpack plugin को अपनी वेबसाइट में सेटअप कर पाएंगे और वेबसाइट में Jetpack plugin setup करने के बाद आप इस वीडियो को कंटिन्यू करें। तो उम्मीद करता हूं कि अब आपने अपनी वेबसाइट में Jetpack plugin का सेटअप कर लिए हैं। तो चलिए चलते हैं अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड में और जानते हैं कि Jetpack plugin का यूज करके न्यू पोस्ट को सोशल मीडिया अकाउंट में ऑटो शेयर कैसे करते हैं। अपनी वेबसाइट और ब्लॉग की न्यू पोस्ट को सोशल मीडिया अकाउंट में ऑटोमेटिक शेयर करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी वेबसाइट में Jetpack plugin को इंस्टॉल और सेटअप कर लेना है। तो दोस्तों, मैंने पहले से ही कर रखा हूँ, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसका यूज करके आप अपनी वेबसाइट में Jetpack plugin setup कर लेंगे। सेटअप हो जाने के बाद अब आपको सबसे पहले अपनी वेबसाइट का डैशबोर्ड ओपन कर लेना है। डैशबोर्ड में आने के बाद अब आपको लेफ्ट साइड में Jetpack का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको Jetpack पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप Jetpack पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे Jetpack का जो पेज है वह ओपन हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर ऊपर दो ऑप्शन दिखाई देंगे राइट साइड में, डैशबोर्ड और सेटिंग्स। तो हम पहले से ही डैशबोर्ड पर रहेंगे, तो आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद अब आपको ऊपर यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको यहाँ पर शेयरिंग पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ शेयरिंग में। शेयरिंग में आने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा पब्लिकाइज कनेक्शंस। ओके, तो यह पहले से ही डिसेबल रहेगा, तो आपको सबसे पहले इसे इनेबल कर देना है। तो अब आपको यहाँ पर automatically share your post to social network, okay, इस ऑप्शन को आपको इनेबल कर देना है। अपडेटिंग सेटिंग, तो थोड़ा सा वेट करना है, यह सेटिंग अपडेट हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं सेटिंग अपडेट हो चुकी है। तो अब हमें आप यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा connect your social media accounts. Okay, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है।
अब हमारी वेबसाइट में WordPress dot com open हो जाएगा, तो यहाँ पे हम कनेक्शन में आ जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा पब्लिकाइज पोस्ट्स। ओके, तो आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देगा फेसबुक का, यानी कि सबसे पहले हमें हमारी वेबसाइट को फेसबुक से कनेक्ट करना होगा, उसके बाद ही जो भी हम न्यू पोस्ट करेंगे वह ऑटोमेटिकली शेयर हो जाएगी। ओके, तो उसी तरह से हम ट्विटर, लिंक्डइन एंड टम्बलर इन सब में भी आ, उसे कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए हम सबसे पहले फेसबुक के सामने कनेक्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम कनेक्ट पर क्लिक करेंगे न्यू टैब ओपन हो जाएगा। यदि पहले से आपके ब्राउज़र में फेसबुक लॉगिन नहीं है तो आपको लॉगिन करने को कहा जाएगा। तो हम आ, दोस्तों मैंने इसमें आपको बताने के लिए लॉगिन नहीं किया था, मैंने ट्विटर को लॉगिन कर रखा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपना फेसबुक अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ। चलिए मैं अपना यूज़र नेम टाइप कर देता हूँ। यूज़र नेम टाइप करने के बाद अब मैं अपना पासवर्ड भी डाल देता हूँ। यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के बाद अब आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका जो फेसबुक अकाउंट है वह लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो फेसबुक अकाउंट है वह लॉगिन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे नाम भी दिखाई दे रहा है और जो हमने पहले कनेक्ट किए थे उसकी डिटेल भी दिखाई दे रही है। तो हम यहाँ पर कंटिन्यू अस अपने नाम के साथ क्लिक कर देंगे या आपको सीधे अपने नेम पर क्लिक कर देना होगा। ओके, जो भी आपको दिखाई दे। तो मैं यहाँ पे अपने नेम पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ से मुझे पासवर्ड वगैरह सेव करने को कहा जा रहा है, तो मैं यहाँ पे don't save कर देता हूँ। तो दोस्तों अब यहाँ पर मेरी प्रोफाइल में या फिर मेरी फेसबुक आईडी में जितने भी फेसबुक पेज है वह दिखाई दे रहे हैं। तो अब यहाँ पे हमें चूज़ करना है कि हमें कौन सा फेसबुक पेज को सिलेक्ट करना है इस वेबसाइट से कनेक्ट करने के लिए, ताकि हम जब भी हमारी वेबसाइट में कोई भी न्यू पोस्ट पब्लिश करें तो वह हमारे फेसबुक पेज में ऑटोमेटिकली शेयर हो जाए। ओके, तो हमें यहाँ पे जितने भी हमारे पेज होंगे वह दिखाई देंगे। तो मैं यहाँ से अपना दूसरा नंबर का पेज सिलेक्ट कर लेता हूँ, न्यू गैजेट न्यूज़। ओके, तो अब हमें यहाँ पे कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं कनेक्ट पे। तो दोस्तों अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्टिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो कनेक्टेड होने तक का हमें वेट करना होगा। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आ जाता है, इसका मतलब कि वह सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। The Facebook account was successfully connected. Okay, website को फेसबुक से कनेक्ट करने के बाद अब हमें हमारी वेबसाइट को ट्विटर से भी कनेक्ट करना होगा, ताकि जब भी हम हमारी वेबसाइट में कोई पोस्ट पब्लिश करें तो वह ट्विटर में भी शेयर हो जाए। ओके, तो हमें यहाँ पे ट्विटर के आगे कनेक्ट पर क्लिक कर देना है।
फिर से कि न्यू डायलॉग बॉक्स या फिर न्यू विंडो ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने ब्राउज़र में पहले से ही ट्विटर को लॉगिन कर रखा था, इसलिए यह लॉगिन पेज नहीं आया कि डायरेक्ट ही वह ऑथोराइज ऐप का ऑप्शन आ चुका है। तो हमें यहाँ पे ऑथोराइज ऐप पर क्लिक कर देना है। यदि आपको यहाँ पे लॉगिन करने को बोला जाए तो आप अपने अकाउंट से लॉगिन कर पाएंगे। ओके, जैसे ही हमने फेसबुक में किए थे। तो अब हमें यहाँ पे ऑथोराइज ऐप पर क्लिक कर देना है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं रिडायरेक्टिंग बैक का दिखाई दे रहा था और यहाँ पे कनेक्टिंग ट्विटर। अब आपको यहाँ पर ट्विटर का जो यूज़र नेम है वह दिखाई देगा कि आपका वेबसाइट कौन से अकाउंट से कनेक्ट हो रही है। ओके, तो अब आपको यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर भी डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आ चुका है। इसका मतलब हमारी वेबसाइट अब फेसबुक और ट्विटर दोनों से कनेक्ट हो चुकी है और अब हम जब भी कोई न्यू पोस्ट डालेंगे वह फेसबुक और ट्विटर में ऑटोमेटिक ही शेयर हो जाएगी। तो दोस्तों जिस तरह से हमने फेसबुक और ट्विटर को अपनी वेबसाइट से कनेक्ट किए हैं उसी तरह से आप लिंक्डइन एंड टम्बलर दोनों को ही कनेक्ट कर पाएंगे। दोस्तों मैं बस इतना ही आपको यहाँ पे वीडियो में दिखा रहा हूँ, क्योंकि यदि मैं इन दोनों को और भी कनेक्ट करूँगा तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। प्रोसेस वही है, आपने जिस तरह से फेसबुक और ट्विटर को कनेक्ट किए हैं उसी तरह से आपको इन दोनों सोशल मीडिया को भी कनेक्ट कर लेना है। ओके, तो अब हम यहाँ से इसे काट देते हैं और अब समय है कि हम इसे टेस्ट करके देखें कि यदि हम कोई पोस्ट पब्लिश करते हैं तो वह ऑटोमेटिक शेयर होती है या नहीं। ओके, तो इसके लिए हमें चलना होगा पोस्ट में और चलते हैं आल पोस्ट में, या फिर आप डायरेक्ट ऐड न्यू पर भी जा सकते थे, क्योंकि हम जब तक कोई न्यू पोस्ट नहीं लिखेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि हमारा हमने जो सेटअप किए थे वह सक्सेसफुली हुआ है और हमारी न्यू पोस्ट हमारे सोशल मीडिया अकाउंट में ऑटोमेटिकली शेयर हो रही है या नहीं। ओके, तो अब हम यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे और मैं यहाँ पे जल्दी से कोई भी पोस्ट को लिख देता हूँ या पब्लिश कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर पोस्ट एडिटर ओपन हो चुका है, तो हमें यहाँ पे टाइटल कुछ भी टाइप करना है। ये मैंने अपनी पोस्ट का टाइटल दे दिया हूँ। यहाँ पे हमें कुछ भी लिख देना है, हम इसी को कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं यहाँ पे। ओके, मैं ये सिर्फ टेस्ट करने के लिए यहाँ पे पोस्ट पब्लिश करने वाला हूँ। ओके, इतना करने के बाद अब हम सीधे पब्लिश कर देते हैं। ओके, तो चलिए मैं यहाँ से पब्लिश कर देता हूँ। सबसे पहले इसे सेव कर देते हैं। पोस्ट सेव करने के बाद अब हम इसे पब्लिश कर देते हैं और उसके बाद देखते हैं कि हमारी जो पोस्ट है वह ऑटोमेटिकली हमारे सोशल मीडिया अकाउंट में शेयर हो रही है या नहीं। ओके, तो चलिए हम पब्लिश कर देते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह कहाँ पर शेयर होगी। ओके, तो चलिए हम यहाँ से पब्लिश पर क्लिक कर देते हैं।
तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट हमारी पब्लिश हो चुकी है। तो हम यहाँ से इसे काट देते हैं और इसे अपडेट होने का थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों पोस्ट सक्सेसफुली अपडेट और पब्लिश सभी कुछ हो चुकी है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने सोशल मीडिया अकाउंट में और चेक करते हैं कि हमने जो पोस्ट किए हैं वह ऑटोमेटिकली शेयर हुई है या नहीं। ओके, तो चलिए हम न्यू टैब ओपन करते हैं और यहाँ पे ओपन कर लेते हैं फेसबुक डॉट कॉम। और इतना टाइप करने के बाद अब हम एंटर करते हैं जिससे कि वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करके देखता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो हमारा जो पेज है वहाँ दिखाई दे रहा है न्यू गैजेट न्यूज। ओके, तो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है auto post testing, auto post testing. आप यहाँ पे इसका टाइटल देख सकते हैं ऑटो पोस्ट टेस्टिंग, जो हमने यहाँ पे उसका टाइटल रखे थे। ओके, पोस्ट हमारी ऑटोमेटिकली शेयर हो चुकी है और यह जस्ट now पे हुई है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे यदि हम क्लिक करेंगे तो हमने जो पोस्ट अभी लिखे थे वह ओपन हो जाएगी। तो चलिए हम उसे ओपन होने का थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यह हमारी पोस्ट थी जो ओपन हो चुकी है और हमारे जो सोशल मीडिया अकाउंट है उसमें ऑटोमेटिक ही शेयर हो चुकी है। तो चलिए मैं यहाँ से अपना पेज भी ओपन करके दिखा लेता हूँ। चलिए हम यहाँ से पेज ओपन करते हैं। यह रहा हमारा पेज, इसमें देखते हैं हमारी पोस्ट कहाँ पर आई है। तो दोस्तों यह रही हमारी पोस्ट। ओके, इसमें हमने थंबनेल नहीं दिए थे इसलिए यह इसने ऑटोमेटिक ही थंबनेल ले लिया है जो हमारी वेबसाइट का लोगो है। ओके, यदि हम यहाँ पे उसका थंबनेल या इमेज वगैरह ऐड करते पोस्ट में तो वह थंबनेल यहाँ पर आ जाता। ओके, आ, तो अब हमने देख लिया कि हमारा जो फेसबुक पेज है उसमें ऑटोमेटिकली पोस्ट शेयर हो चुकी है। तो चलिए हम ट्विटर में भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से ओपन कर लेते हैं ट्विटर डॉट कॉम। तो दोस्तों अब आप यहाँ पर भी देख सकते हैं ऑटो पोस्ट टेस्टिंग नाम की जो पोस्ट है वह हमारे जो ट्विटर अकाउंट से है उससे पोस्ट हो चुकी है। यानी कि हमने हमारी वेबसाइट में जो पोस्ट लिखे थे वह हमारे ट्विटर अकाउंट से भी ऑटोमेटिकली शेयर हो चुकी है। तो दोस्तों हमने चेक कर लिया है कि हमारा जो फेसबुक पेज है उसमें भी हमारी पोस्ट ऑटोमेटिकली शेयर हो चुकी है और हमारा जो ट्विटर अकाउंट है उसमें भी हमारी पोस्ट ऑटोमेटिकली शेयर हो चुकी है। इसी तरह से आप यदि वो दोनों सोशल मीडिया को भी कनेक्ट करते तो उनमें भी आपकी जो पोस्ट है वह ऑटोमेटिकली शेयर हो जाती। ओके, तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट की पोस्ट को ऑटोमेटिकली सोशल मीडिया अकाउंट में शेयर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।